समानतर किरणें जो मुख्य अक्ष से दूर होती हैं और अपरिवर्तित होने के बाद जो ना भी बिंदु पर नहीं मिलती हैं उन्हें सीमानत किरण कहा जाता है समानतर अपातित किरणों की अपेक्षा इन किरणों का मुख्य अक्ष के पास अभिसरन होता है इसे हम गोलाकार विपत्थन कहते हैं जिसके परिणामस्वरूप असपष्ट प्रतिविंब तयार होता है अपातित किरने अगर अलग-अलग रंगों की हैं तो ये किरने लेंस द्वारा अलग प्रकार से अपवर्थित की जाती है जिसके परिणाम सुरूप हर किरन का नाभ्यांतर भिन्न होता है सफेद प्रकार सारे रंगों का मिश्रण होता है उत्तल लेंस से जब अपातित किरण गुजरती है तब जो प्रतिविंब तयार होती है वेस्पष्ट नहीं होती है इस प्रकार जब लेंस सारे रंगों को एक बिंदु पर केंद्रित नहीं कर पाती है उसे रंग का विपथन कहा जाता है गतिविती चलिए अब एक बुज़ चिपकाने वाली गोंद की मदद से हम लेंस को काज की शीट के एकृली के साथ चिपकाएंगे अब हमने अरतात परदे को और लेंस को ऐक बड़े से रूलर पर रखा है जो आसानी से हिलाई जा सकती है अब स्क्रीइं को इस प्रकार रखें कि उन पर सूर्य की किरने पढ़ सके अब लेंस को स्क्रीन से उतनी दूरी पर रखें जिससे हमें सूर्य का स्पष्ट प्रतिविंब मिल सके इस दूरी को हम उत्तल लेंस का नभ्यांतर कहेंगे सूर्य का जो प्रतिविंब हम स्क्रीन पर देख रहे हैं हम उसे वास्तविक प्रतिविंब कहते हैं चलिए इसी प्रयोग को हम एक मौंबत्ति की मदद से करते हैं हम देख सकते हैं कि यह प्रतिविंब वास्तविक है और उल्टा भी है हम प्रकाश के स्त्रोत और लेंस के बीच की दूरी को बदल सकते हैं इससे निर्मान होने वाले प्रतिविंब के आकार और प्रकार का ठ प्रतिविंब देख पाएंगे यह प्रतिविंब आकार में काफी छोटा और सीधा है यह प्रतिविंब हम स्क्रीन पर नहीं दिखा सकते हैं इसी करण आउतर लेंस द्वारा जिन प्रतिविंबो का निर्माण होता है उन्हें वास्तविक या आभासी प्रतिविंब कहते हैं आयामों वाली लेंस हमें यह समझने में मदद करेगी कि विभिन प्रकार की लेंस किरणों के मार को किस प्रकार प्रभावित करती है अब हमें दो वृत आकार गोल बनाने हैं और जहां पर यह दो वृत एक दूसरे को काटते हैं वहाँ पर हम उत्तल लेंस रखेंगे प्लास् जैसा जो भाग बन गया है उसे हम पानी से भर देंगे किरण कीस प्रकार अपवर्तित होती है यह समझने के लिए हम लेजर किरणों का उपयोग करने वाले हैं हम इस प्रकार से अलग अलग प्रकार और आकार की लेंसे बना सकते हैं जैसे उत्तर लेंस आउतर लेंस प्लानो जब हम उतर लेंज का इस्तमाल करते हैं तब किरन इस मार्क से जाती है साराज इन प्रयोगों के द्वारा हम लेंज की विशेशताओं के बारे में जान पाएं हमने यह भी जाना कि इनके द्वारा किस प्रकार के प्रतिविंब निर्मान होते हैं आप भी थोड़ा परिवर्तन कर इस प्रकार की कृतियां कर सकते हैं